श्मेश पिता साहिब शिरी गुरु गोबिन सिंग जी महराज दे साहिब जादान दी जड़ी शहादत है मैं समझदा पंजाब दी तर्तितों दुनिया पार दे लोका दे ले एक बहुत वड़ा सुनेहा है एक पंथ नो एक जाना है कि फतेगर साहिब जीड़ा है वो सिख पंथ दी एक युनिवस्टी दे तौरते है वो तो एक सनेहा जा रहे है पूरी दुनिया नो देखो इस उमर दे विचे अकसर बच्चे नो दे पतानी उन्दा सिदानत है कि और फिर उना सिधानता दा पता होना फिर उना सिधानता दे पैरा देना फिर पैरा देन दे उना सिधानता ली अपनी जान तक वार देनी यह फलसफा है शहादत दा दुनिया ची जिनने भी तरम ने उना दे तरम दे जेड़े मननना ले लोग ने उना लोगां कुछ लोग गल ज्यादा मेंगी दुनिया जमीन खरीदे नाले दा तरम भी होई है असी जिते गुरू का रादे विच जा रहे हैं अपने बच्चे अनू भी दास रहे हैं कि भी शहादत इद्धा होई इना बच्चे अनू नाले वी दसना है कि शहादत दित्ती क्यूं तरम दा अगू है तर्णा इना रामा ते बहुत ही यौका निजनु जितन दा रस्ता स्वैमान दा रस्ता गैरत दा रस्ता हक ते सच दा रस्ता सफर शहादत सशिकाल अदाब नमस्ते लुध्याना टाइंग वेख रे तमाम दरुश्चां दा स्वागत है मैं हैं अमन सिंग दुनिया पर्द जेड़े सिख कौम दे नमेंदे ने गुर्दवारयां दे विच नमेंद की कारे ने इस शहीदी हफ्ते नो मनाउंड दे लिए सो वकवक उपराले कीते जान देने जिते सिख संगत वलों लोका नो सिखी देना जोडन दे लिए सो दूसरे पास से जेकर गल करिये ना मरजीवड़ें दी छे पो तो लेके तेरा पो स्तारह सो चार जेकर गल कीती जावे ना शहीदियां दी इना नो ब्यान करना बहुत ही ओखा जदों भी इना दी गल कीती जान दी है रूँ अंदर तक जड़ी आए ओ कंबणी छेड़ दिन अधर था बुल्द्ध किता जी उना ने गुरु सहाब नू वादा किता सी चेमे जाम में दिविचा के साहिब शीरी हर्गोबिन साहब जी ने उना दाव वादा पूरा किता सी उस्तो बाद दशमेश पिता दी गल्दुशाब अपी बुद्धुशा उना ने जित्धे कुर्बानियां देती हैं अपने मुरीदा दिया और अपने परवार नुवी सिख कौम दे उपनो वार देता है तो आज जैसी पहुंचे यहां लुद्याने दे जामा मस्जिद दे विच जड़े शाही इमाम ने मुहम्मत उस्मान रह्माने लुद्यान वी जी दे कोल क्योंक दर्मियान मौजूद ने शाही इमाम मुहम्मत उस्मान रह्मानी नुध्यान वी जी इमान साब बहुत-बहुत स्वागत है इमान साब गल करांगे के पूरी दुनिया दे विच गुर्णानक नाम लेवा संगत वल्लों जिते ए शहीदी हफता जेड़ा शहीदा नो समर्प बारे ने ओवी गुरु गोबिन सिंग जी महराज दे परवार नो याद कर देने इना दिना वागत सो तुसी इस बारे की कहना चाहूंगे संगत नो की संदेश देना चाहूंगे बिसमिल्ला रह्मान ररहीम शुरू अल्ला ताला दे नातों जो बड़ा मेरबान थे नहायती रह्म करना लाए ये सफरे शहादत दा महीना चलदा पर और दश्मेश पिता साहिब शिरी गुरु गोबिन सिंग जी महराज दे साहिब जादां दी जड़ी शहादत है ओ मैं सम तो इनकार नहीं किता जा सकता कि ये जिनों पोड़ा महिना आंदा है और जड़ असी उनना दी शहादत नो याद करते हैं ते दिल जिड़ा है एक वारी हलून देना जानदा और उना वकत ते शलात नो याद करते हुए लोग हमगीन हो जानदे हैं आ खा अश्कबार हो जा है कि आसी जिनने भी पंजाब ची रहना ले लोग हैं क्योंके सिख पंथ तां क्योंके इनुंप पूरी शर्दा दे नाल और क्योंके दशमेश पिता साहिब शीरी गुरु गोबिन सिंग जी दी परिवार दी कालएं उनों पूरे ज़बे दे नाल और पूरे अकीदत दे नाल मना देने उस दे नाल नाल पंजाब ते जड़े होर तरमादे पाई चारे दे लोग ने चाहे हो किसी भी माततों संबंद रख देने उना सारी रिवायता नो भी उस जजबे दे नाल जिन्दा रखना चाहूं देने जो जजबा दसां बादशाहियां ने जड़ाया है और लोकान वाता कीता है अक्सर ऐसी गाल कहने उन्हें जिदो हजरत इ मैं हुसाइन दी शहादत दी गालाने दी है कि साडे उमहरम दा महीना बड़े मातम देना जड़ा है उमनाया जबाद्वाबारर एक गाल जड़ी है कि जड़ी कर्बला है यह कोई अबरत दी जगा नहीं है बलकि कि साड़ी युनिवस्टी इसलिए मैं सिख पंत नो एक कहना चानना है कि फतेगड साहिब जिड़ा है वो सिख पंत दी एक युनिवस्टी दे तौरते है वो तो एक सनेहा जा रहे है पूरी दुनिया नो कि पुत्रा ने अपने गुरु पिता दे सिद्धांता दे लेई सिद्धांता दा पता होना फिर उना सिद्धांता दे पैरा देना फिर पैरा देन्दे दे उना सिद्धांता ली अपनी जान तक वार देनी एक फलसफा है शहादत दा रिवायता और फलसफा हमेशा काइम रहना चाहिए दा है रस्मा नहीं काइम रहनी चाहिए दिया ते ए बहुत बड़ी रिवायत उना ने पाई एक सनेहा देता है पूरी दुनिया दे लोका नू पुतरा ने शहादत जिदों देती उना ने अपने गुरु पिता दे सिद्धांता दे मताबक देती और फिर एक सनेहा भी देता है पूरी दुनिया नू की सनेहा देता कि अगर जालम जादा ताकतवर होए हकूमत तो अड़े तो जादा जाबर होए काजी इंसाफ करन तो इंकार कर दे नाल कोई सज्जे खबे खड़ा भी न होए और बाश्या चाहे कि तुसी उदी गलत गाल नू मन लओ उदे बावजूद जालम दी गलतो इंकार करके शहादत नू कबूल कर लेना यह ओ अजीम फलस्फा है कि जिस भी तरम दे लोका ने या जिना भी कौमा ने इस फलस्फे नू अगर अपनाया ते ओ क्यामत तक जड़ी है बिल्कुल सर उठा के जीना ले लोग ने सो इमाम साब हमेशा गल कीती जान दी है कि जिड़ा सिख पंथ है सिख तरम है और इसलाम दोहां दी जेकर गल कीती जावे यह बिल्कुल एक दूझे सिमिलर चाल देने क्योंकि सिद्धान तिक तो औरते जे देख जावे सिदान दोना दे, बिल्कुल इको जहने बुद परस्तीनु जिते इसलाम मना कर दे हो थे सिख पंथ दे विच भी मना ही है इस बार की कहना चाहूंगे कि बेशक इस चाहिए कि दोनों तर्म जेड़े ने एक दूर जिदनान मिल दे जुल देने इस करके इस दातिक तौर ते जेड़े रहबर सी उन्हादी भी विचारता रापस देविच मिल दी सी जेखो साब तो पहला था मैं एक गल पंजाब सारे लोकानों और पूरी दुनिया जे वास्दे पंजाबियानों कहना चाहूंगे के पहली गलता ये कि भी कट्टर तरम दा कट्टर बंदा हुंदा खेड़ा है आसी कॉड़ा बोलना लानू कट्र समय ते हैं कट्टर बंदा हुंदा है जेड़ा अपने जीवन दे विच अपन लोगां कुछ लोग गलत हो सकते ने तरम कोई गलत नहीं हो सकता सब तो पहले हमें सफरे शहादच साहबजादेयां दी शहादद दी अगर वाक्यात दी गल कराई किसे दी उना बच्चेया नू गिरफतार करवां दे लई जेड़ा बंदा मुक्बरी करदा है उदा तरम की है फिर उस तो बाद जेड़ा बंदा काजी बनन दे बावजू शरीयत दे खलाब फैसला करदा है उदा तरम की है जेड़ा बंदा हादा नारा मारदा है उदा तरम की है और जेड़ा बंदा उना दी आखरी यातरा दे लई सब तो मेंगी जमीन खरीदा है उदा तरम की ते तरम दे कुछ मननाले लोग ऐसा काम कर सकते तो ना दा पर्सनल ही काम होया लेकिन फिर अगर देख लो के दूसरे पासे एक पासे अगर कोई मुखबरी करना लए तरम होई है ते संसकार दे लई सब तो ज्यादा महिंगी दुनिया जमीन खरीदे ना लए तरम भी होई है गलत फैसला करना लेदा जिड़ा तर्म हादा नारा मरना लेदा भी ओही तर्म है तेदा मतलब कि तर्म जिड़े है वो बुराई नहीं सिखान दे कुछ मनना ले लोग जिड़े ने वो ताकत दे नशेच या कदी दौलत दी लालच दे विच आके गलत फैसला जिड़ा कर देते हो उन्हादा इंडूइजियल होया क्यों क्यों कि तरम ता हमेशा है केंदा कि साच्च और हक दा साथ दियो जितना पीर बुज्दुशार रहमतुला अले मुसल्माना देक बहुत बड़ा बुजर्ग है लेकिन जातों देखता है कि गुरू साथ भाक और इंसाफ दी जंग दे ली जा रहे आप भी शामिल उन्दा अपने मुरीदानों भी ले आन्दा है बच्चे भी शहीद उन्दे है हो तो बात बीवी पूछ दी बच्चे किते रह गए ते गुरू साथ जाथ उन्दे लागदा है कि वाकिए यह दा जन्नत दे विच ने ते एदा मतलब जाद नभी खाऊं और गनी खाने पी गुरू गोबिन सिंग जीनू उच्चे दा पीर बनाके मुर्डे चक्या यह दा पूरा परवार भी बिचड़ गया वो दे बावजूद जाली मुकमराना दी गल मननतों इंकार कर दी ता बिल्कुल इमाम साब गल कीती तुसी पीर बिदुशाज सरकार उना दी गल कीती उना ने अपना परवार भी गुरू गोबिन सिंग जी महराज उना दे लिवार देत अपन दे तौर ते अगे होके नहीं पत्तर अखन लेके हा गया उस तो पहला भी जेकर गुरू साब गुरू नानक सचे पाशा तो पहला उना ने बाणी कठी कीती बाबा फरीज जी दी पगतकबीर जी दी सो मैं मेरा सवाल है कि जो दो उना रहब्रां दे दिलां दे विच जो सई रहे हैं जाद भी राइनिती तरम नो अपने दीन करेगी ते फिरो तरम दा गलत इस्तमाल करेगी शरीयत दे विचे शुरू तो हमेशा है होया भी काजी दी पोस्ट जड़ी है और खलीफा तो उपर रखी गए हमेशा ताकि अगर कदी उनो खलीफा नो भी सजा दे आपनी ऑवे दिया को नहीं विचे है दे अध कनी को सजा दे सके ते जड़ी है कि दी दे कर दो बार बार पर वापस आ रहे हैं लिस सख्र शहारा महिनगे साफजादियां दी जड़ी शहादत है एक सनेहा दे रही है हर साल सनेहा की दे रही है असी जिते गुरू का रादे विच जा रहे हैं अपने बच्चेयानों भी दास रहे हैं कि भी शहादत एदा हुई इना बच्चेयानों नाल एवी दसना है कि शहादत दिती क्यूं शहाद दा मकसद की है उना दा टीचा की सिगा और शहादत सानु की सबक दिन दी है कि असी उना दी पैरवी देनाल इस गालनों तसलीम कर दे है कि असी जालम दे अगे सिर नी चुका मांगे कि असी पैरवी देनाल इस गालनों तसलीम कर दे है कि वी साध्या जीवन दी जड़ी वबस प्यार दा मुहबब दा कि असी उसने नो अपने पर अपने परिवार तो लेके मुहले तो लेके लोग का देवे चोदे नाल विचर रहे हैं यह नहीं विचर रहे हैं एक अक्सर बहुत मशूर मकूला है का मैं अपने कई दोस्तानों सनाना हो ना खेंदा नीम हकीम खतरा एज नहीं है मतलब पड़े लिक्या है लेकिन समझे आनी उनू ते फिर उपता नहीं तो अनू की कहत वे इसलिए पहला इस गाल नू समझन दी लोड़ा है मैं इस गाल नू हमेशा मेरे बहुत सारे दोस्त आज भी बहुत सारी जगा प्रोग्राम ने साब जाता हैं दी शाहाद बड़े पर आने बड़े और छोटे पर आदा रिष्टा है यह शुरू कि तो है तांतन कुर नानक देव जी तो पाई मरताना नाल लाग गया और फिर वो रिष्टा चलदा ही जा रहे है पिर नभी खान कहने खाने मोटें तक पहुंच गया ते हुन तक चलदा ही रहे है औ असे इस निजाम नूँ द बिलकुल इस तारह रखे कि साड़ा जेढ़ा पंजाव है साड़ी जरी मह बोली है साड़े कुल जडी यह रुआतां गुरु सअधान ओना रिवाईता नूँ कैम रखी है अपने जीवन दे गिच अपने वहवार दे विच अपने वैपार्च अ सरकारों वे कोशिशां कीती हैं जाने पिछली हैं रिवायती पार्टियां सी ओना वननो भी कोशिशां सी के इधारम नु बनियादी तौर दे मश्बूत कीता जावे उस तो बाद आमधनी पार्टिदी सरकार ने जेते पंजाबी मा बोली दापदर उच्चा चुकन दी कोशि किता हुज नाल नाल उना वल्लों सिख्या बबा अगनुए हुकम जारी किते गे सी के शहीद दी हफ्ते दे दुरान बच्चेया नू सिक इतिहास जेडा खास करके साहिबे कमाल तंतन श्रीगुर्गोबिन सिंग जी महाराज दे परवार बारे भी दस्या जावे और पड़ाय है जावे सो की लागदा हुना दा उपराला एक किदा दा ठीक है क्योंकि अक्सर वेक है जान दा कि जिते लोग कानू इतिहास बारे नहीं पता हुन दा मैं एक्जाम्पल दमांगा के इंडिया दे विचे एक कानून है पुलिस है पर जे अर्ब कंट्रीज दी गल की ती जा मैं समझे दा कि पंजाब सरकार खास करके पंजाब सरकार नो यह चाहिदा कि ओ जो रिवायतां गुरू साहिबान ने देती हैं उना दे मताबक सरकारनों किदेना किते वड्डे उपराले करन दी लोड़ा हजे वी उपराले बहुत काटने यानि जिस पद्द्द दे उत्ते होने चाहिए देने उस पदर दे उत्ते हैं नहीं और यह नहीं के सिर्फ 80 कुछ खास देना दे विच बलके जड़ा साधी सिख्या पर नाली है पंजाब सरकाल दी उस सिख्या पर नाली दे विच इस गालनों रख्या जावे बकाइदा की साध्डा जड़ा पुरानी हैं हजारा साल तो रिवायत हैं और पहली पाशाही तो लेके दस्वी पाशाही तक और खासकर तन तन गुरु गोविन सारिया पाशाहिया दा जिक्रोवे लिए इनू बकाइदा हर एक कलास दे विच बच्चेया दी नौलज दे मताबक जिस तरह उना दा दर्जा के वाद दा जानदा है ताके जाद कोई पंजाब दा बच्चा और सिरफ सरकारी स्कूलां ची नहीं बलके मैं बहुत बड़ा का हो दिया रभ गया ते मैं उना नौ पुच्चा मैं का वीजा तुसी अरभी ची लिखके दे दिनने हो कई यह नू पढ़ना नहीं अंदा बार ले मुलकां जो कहते साधी सिरफ दर्दी नहीं है असी अपनी बाशा नहीं चाड़ सकते ते असी ही अपने सुबह ची रहन दे ह हुए इस गाल नो कटो कट यकीनी बनाई है कि जेड़े वी सिखे के दारे क्यों किसी तरम देनाल संबंदत ने उना नू पंजाबी मा बोली जड़ी है क्योंके देखो जेड़ा सिख पंत है अगर एदी काल करिये ते एदी जेड़ियां रिवायता हैं और ज्यादा का लिए उर्दू शेका लिए हिंदी का लिए होनी भी चाहिए दी है लेकिन जेड़ी बुनियाद है साड़ी वह ता गुर्मकी और पंजाबी या पिर तो जिन्हों सी शाह मुकी केने लिए जीड़ी पुरानी रिवायती जिड़ीयां जुपना है जेड़े वीचि साड़ रहेने कमकार कर रहेने पर जेड़ा सड़ा पुरातन विर्षाव पंजाब दिनाल जुड़ा है जिड़े सड़े तार्मिक स्थान ने जिस तरह साका सरहंद हो गया चमकौर सहब दा इतिहास हो भी सो उन्हानूं की संदेश देना चाहूंगे उ किस तरह जुड़ साग देने क की सिख्ध साड़े वर्ड़े पराने उन्हां दा जेड़ा मुक जेड़ा केंदर है शरी तरबार साभ अमरे सर अकालतक्त साभ उना दे जेड़े जखतेदार साभ ने ओ अगरे दो ले लिये जड़ियां बढियां जमाता ने कि साड़ी जड़ी नौजवानी है इनू बार जान तो किस तरह रोके रहे कोई कानून बना आके था तो उसी रोक नहीं सकते के जी तो विजा नहीं लें देना या पासपर एदा ता नहीं हो सकता की वजा की है एदे उत्ते बकैदा मैं समझे दाया कि मुखमंतरी पर वंतमान जिनू एक हाई कमिशन कमेटी अ चाहे दी है जेड़ी कटो काड़ सिरफ छे मिन्ने चे वो सारे बिंदुआ नू सामने लियावे काड़के भी की वजा है लोग माइगरेट क्यों हो रहे क्यों जा रहे अच्छा जे साड़े पर के किसी नूँ बुच्छोंगे ते सानू वजा सामने नजर आ रही है कि जो पड़ाई दा मुल होना चाहिदा सी ओ नहीं पह रहे हैं जो जवानी दा मुल होना चाहिदा सी का ओ नजर नहीं आ रहे हैं जो इंफ्राटक्चर होना चाहिदा सी ओ नहीं बन पा रहे हैं तेदे किते ना किते मैं समझ दा हां कि जिनने भी कौम दे बड़े लीडर ने चाह है उतर हम नाल संबन्द राख धीन हैं च다면 नहरो नहों कितना किते सिर जोड़के बैठें करूंके पंजाभी 현is दिनाल ही हमेशन दिनली है काम रख्या जासकता है। तो इसलिए जली पहला सरकार कर नहें करना हुं है कि अनिम्पलाइमेंट जड़ है मैं इसलिए छोटी जीक मिसाल तोनों में देना चाहना है शायद पहला एक दफा तोड़ेनाल इस बारे गाल हो चुकी कि मैं अक्सर अरब देशां देविचे इस गाल दे रिसर्च की थी कि भी ए लोग आपस मतलब बगावत क्यों नहीं लड़े लुड़े काते हैं नहीं तर परसेंट है ओथे दे हुकम राना ने इस गाल नूँ समझ लिया कि जे लोग की वेले रहन गे ताइंव लड़न गे जे वेले रहन गे के दुझ्या दे नुक्ता जी नहीं करने वेले होन गे ताइं इस देश नुचाटके कि ते होर जान दी सोचन ते उना ने फिर एक कनू यह दा कोई गाल नी काम चलान लीक असिस्टेंट आपना लालो लेकिन में गुर सीदे बंदा जाड़ा बैठे गा पंजाब किनी इंडस्री है किनी बार ली कंपनियां ने दे दफ्तर गोले किनी बार ले साधे कोल बड़ीयां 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 थे मिला दे ना नही पता लगोगा कि जीरो परसंट है क्यों क्योंके सानु मौका ही नहीं दिता गया यह किसी बार ले सूबे आले दी मुखालफत नहीं है यह सिरफ एक कहना है कि भी जेड़े लोग इस सूबे दे विच रह रहे ने जेड़े जांपा लेथे दे ने जेड़ा बंदा एम में ब कमामा गे पिछे मापे उन्हीं भी बेच जांगे उन जिड़ा एक वारी बार चल गया वापस ता आंदा नहीं वोदी पहली कोशिच उन्दी भी पी यार मिल जे मैं उत्थे दा योजमा ते फिर एथे के ने रहना जे सारे नोसी उत्थे पेजना इसलिए सरकार नूँ चा इलाइजर्स ने जिनियावी चीजाने ओफिशल्स ने गोर्मिंट दे इधारे ने कि असी उन्हा जे कट्टो गड़ सेवंटी फाइफ परसेंट पंजाब दे जांपल लोका नूँ चाहे जड़े थे आगे पहले होनु पंजाबी बानंगे परवासी भी जेना नूँ चाल लेकिन अगर इतना ही सरकारा ने इस गाल नूँ नजर अंदाज रख्या तेदे जिम्मेदार जड़े हैं और दोनों तिर होनगे सरकारां भी होनगे तर्मीन होगे अखीर चिगाल करांगे एक बार फिर दशमेश पिता दी ब्याली साल दी उमर इमाम साब पूरी दुनिया दे विच उना दा जड़ा ना हर तरम दे न मैंदे वलों बड़े अदब दिनाल लेया जांदा है याड़ी साल दी उमर दे विच चाहे हो युद नीती दी गाल होए राज नीती दी गाल होए एक बतार कवी दे तौरत जी उना नूँ जाना जावे बवन्जा कवी उना दे दर बार दे विच हर दम मौजूद रहें दे सी वक वक तरमा दे उस तो बाज एकर संगीत विद् कल्चर आ रहें पंजाब दे विच आसी मौडनाइजेशन वल जा रहे हैं तरम तो आसी टोट दे जा रहे हैं तो नौजवान किस तरह उस तरह नूँ जड़ा पंजाब दे विच बरकरार रखना उस बारे नौजवानान की संदेश देना चाहोंगी मैं पहली गलता है कि न अपने तरम ते सही तरह चलना है और अच्छी तरह चलना चाहने हो ते फत्वे ना दे हो अजड़त महम्मसाब दा जीवन पड़ो तो नौँ पता लगन लाप है कि दर नूँ जाना है तो इसी तरह पंजाब ची जड़े लोग रहें देने और सिख पंथ नूँ खास कर कोशिश कीती के सिर्फ उना दी जंग दी जिन्दगी दिखाई जाए अदे आत्मक जिन्दगी ना दिखाई जाए जेने पूरी दुनिया चे उना दे ना तो इनकलाब बर्पा कीता है जिस दी वज़ा दे नाल जिनने आसपास दी हैं सरकारां से सारी हैं यह लगई हैं कि इना ने कैसी बुनियाद रखती हैं अन्दपूर साप तो ते वो पूरी जीवनी उन्हों जाए पढ़ोंगे तो अनू एं लगएगा भी तो अनू भी अपने जीवन कुछ न कुछ तबदिली दी लोड है अच्छा जा तुसी उन्हों पढ़ोंगे ते जीवन जाहर जी का बहुत बहुत शुक्री है माम साप सुए संसादे नाल लुद्याना जामा मस्जितों शाही इमाम मुहम्मद उस्मान रह्मान लुद्यान विजी जिना ने दसिया के पूरी दुनिया दे वेचे जित्थे साहिब कमाल तंतंशिरी गुर गोबिन सिंग जी महराज और उना द परवार नो याद कर देने सो जुरूरी है कि उना दिया से ख्यामा जडिया ने उना दे उपपर अमल किता जावे और अमली तौरते अपनी जिंदागी दिविच उना नो लेके आनदा जावे तां़ जो असी रहन दी दुनिया तक यह जडिया शहादताने इना नो बरकरार रख सकीए और इस इतिहास नों संबाल सकीए कैमरा मैन सत्वन्ध मठाडू देनाल अमन सिंग लुध्याना टाइम्स